Good morning student, class 11th maths. हम कर रहे हैं 15.2 एक्सरसाइज और आज इस वीडियो में हम सॉल्व करेंगे question number 10। Question number 10 आपके पास गिवन है, the diameter of circles in millimetre draw in a design are given below. मतलब आपके पास सर्कल्स के डायमीटर गिवन है बट मिलीमीटर में। तो डायमीटर्स क्या गिवन है देखिए, 33 से 36, 37 से 40, 41 से 44, 45 से 48 एंड 49 से 52। अब इसमें एक दिक्कत ये है कि ये जो क्लास इंटरवल है जिस पॉइंट पे एंड हो रहा है नेक्स्ट वाला क्या वहाँ से स्टार्ट हो रहा है क्या? नहीं। तो सबसे मेन कि क्लास इंटरवल हमेशा ऐसा होना चाहिए कि जिस पॉइंट पे एंड हो वहीं से स्टार्ट होना चाहिए। जब ऐसा ना हो तब हमें क्या करना पड़ेगा, उसे सेम बनाना पड़ेगा, राइट, क्लियर। अब हमारे पास number of circles, it means frequency क्या गिवन है, नंबर ऑफ सर्कल्स। तो ऐसे कितने सर्कल है जिसका डायमीटर 33 से 36 के बीच में आता है, 15, 17, 21, 22, 25, ये है। अब हम कैलकुलेट तो करेंगे, कैलकुलेट क्या करना है, calculate the standard deviation and mean, दो चीज़ें निकालनी है, डायमीटर ऑफ द सर्कल्स। अब उसने हिंट तो दे दी कि आपको ये वाले क्लास इंटरवल लेना है, इन केस अगर वो हिंट आपको न दे तब आप क्या करेंगे, सपोज उसने हिंट नहीं दी आपको तब क्या करेंगे, तो हमेशा याद रखना कि आपका क्लास इंटरवल कंटिन्यूस होना चाहिए। कंटिन्यूस it means जिस पॉइंट पे एंड हो नेक्स्ट वाला उसी पॉइंट से स्टार्ट होना चाहिए। जैसे नॉर्मल वे में टेन टू ट्वेंटी, तो नेक्स्ट क्या रहता था, ट्वेंटी से ही थर्टी रहता था, राइट। ये दोनों सेम, बट यहाँ पे ये दोनों सेम है क्या, नहीं, तो सेम नहीं है तो सेम बनाना पड़ेगा। कैसे बनाएंगे, तो सबसे पहले आप इन दोनों में देखो कि डिफरेंस कितने का है, कितने का डिफरेंस है, वन का। जितने का भी डिफरेंस होता है उसको हमेशा डिवाइडेड बाय क्या करते हैं, टू। तो कितनी वैल्यू आई, ज़ीरो पॉइंट फाइव, ये वैल्यू आई। ज़ीरो पॉइंट फाइव को हम हमेशा पहले वाले में से माइनस, सेकेंड वाले में प्लस। तो देखो माइनस थर्टी थ्री मतलब thirty three minus zero point five करा तो कितना मिल गया आपको, ये तो कंफर्म है कि ज़ीरो पॉइंट फाइव प्लस और माइनस करना है। थर्टी थ्री में से पॉइंट फाइव माइनस करा thirty two point five, thirty six में प्लस करा थर्टी सिक्स पॉइंट फाइव, फिर थर्टी सिक्स में से माइनस करा, मतलब हर एक पहले वाले में से माइनस करेंगे तो again thirty six point five, forty में प्लस करा तो फोर्टी पॉइंट फाइव, फोर्टी वन में से माइनस करा तो forty point five, forty four में प्लस करा तो फोर्टी फोर पॉइंट फाइव। तो इस तरीके से आप देखेंगे कि जिस पॉइंट पे एंड हो रहा है उसी से क्या हो रहा है अब यही स्टार्ट। It means कि अब आपका क्लास इंटरवल कैसा हो गया, कंटिन्यूस हो गया। इसलिए हमेशा सबसे पहले क्वेश्चन में देखना कि अगर क्लास इंटरवल गिवन है तो वो कंटिन्यूस है या डिसकंटिन्यूस, क्लियर। और अगर कंटिन्यूस है तो कोई प्रॉब्लम नहीं, आप डायरेक्ट टेबल बना सकते हो। बट इन केस अगर वो डिसकंटिन्यूस है, मतलब कंटिन्यूस नहीं है, तो उसके लिए पहले आप उसको क्या करेंगे, कंटिन्यूस में कन्वर्ट करेंगे, right. Now let us solution, let the assume mean, mean क्या सपोज कर लिया हमने 42.5 और एज कितना का सपोज करा 4, 4 कहाँ से आ गया देखिए, ये आपका क्लास इंटरवल है। 36.5 में से 32.5 को माइनस करो, कितना आ रहा है 4.0। It means कि आपका एज कितना हो गया 4। क्लास इंटरवल में जितने का डिफरेंस होता है वो आपका एज होता है, राइट। और इसमें सबसे देखिए ये दो कॉलम इधर से छोड़ दो, ये इधर से, ये दो वैल्यू बची, तो 41 प्लस 44, राइट, कितना आया 85। 85 डिवाइडेड बाय 2 कितना आया, टू फोर जा एट, टू टू जा फोर, वन कैरी फाइव, मतलब कितना आ रहा है ए 42.5। क्लियर हो गया, मतलब मीन मिल गया। मतलब हम एज्यूम मीन कैसे निकालेंगे, A equals to 42.5, H equals to 4। Let us make the table of the given data and append other columns after calculations. तो देखिए अब हम क्लास कौन सा लिखेंगे, जो कि क्वेश्चन में दिया है वो नहीं लिखेंगे। क्यों? क्योंकि वो डिसकंटिन्यूअस है, कंटिन्यूस क्लास इंटरवल नहीं है। लेकिन जो हमने कंटिन्यूस में कन्वर्ट करा, हमने वो सारे क्लास इंटरवल हमने यहाँ पे नोट डाउन कर लिया, राइट। 32.5 से 36.5, 36.5 से 40.5, 40.5 से 44.5, इस तरीके से। फ्रीक्वेंसी ऑलरेडी आपको गिवन थी, it means number of diameters, यहाँ चिल्ड्रन लिखे हैं, नंबर ऑफ डायमीटर्स गिवन है, यहाँ हाइट गलत लिखा है, इसको सिर्फ क्लास ही रहने दो, इसको फ्रीक्वेंसी रहने दो, क्लियर। तो कितनी देके रखी है ऑलरेडी आपको, देखिए 15, 17, 21, 22 और 25, राइट। तो यहाँ पे ऑलरेडी लिखी है 15, 17, 21, 22 और 25। इन सभी को अब हम क्या करेंगे, प्लस। तो देखिए 5 प्लस 7 12, 12 प्लस 1 13, 13 प्लस 2 15 और 5 20, 0 लग गया।
Two carry, two plus one three, plus one four, four plus two six, six plus two eight, plus two ten. कितना आ गया? एन इक्वल्स टू हंड्रेड आ गया, मतलब फ्रिक्वेंसी मिल गई। अब हमें क्या निकालना है? मिड पॉइंट। मिड पॉइंट कहाँ से निकालते? इस कॉलम से। कैसे? देखो दोनों को प्लस करा टू से डिवाइड, तो थर्टी टू पॉइंट फाइव को थर्टी सिक्स पॉइंट फाइव में प्लस करा तो ज़ीरो कैरी वन, तो कितना आ गया? थ्री और six nine, sixty nine divided by two कितना आ जाएगा? टू थ्री ज़ा सिक्स, टू फोर ज़ा एट, थर्टी फोर पॉइंट फाइव ये आ रहा है thirty four point five. As it is अब हम इन दोनों को प्लस करेंगे और टू से डिवाइड, तो कितना आ जाएगा? Thirty eight point five. As it is अब हम इन दोनों को प्लस करेंगे और टू से डिवाइड करेंगे, कितना आ जाएगा? Forty two point five. As it is हम फोर्टी फोर पॉइंट फाइव और फोर्टी एट पॉइंट फाइव को प्लस करेंगे और टू से डिवाइड करेंगे, कितना आ जाएगा? Forty six point five. हम अब यहाँ पे फोर्टी एट पॉइंट फाइव और फिफ्टी टू पॉइंट फाइव को प्लस करेंगे और टू से डिवाइड करेंगे, कितना आ जाएगा? फिफ्टी पॉइंट फाइव। मतलब ये आपका एक्स मिल गया मिड पॉइंट। अब आप यहाँ देखेंगे इन सभी में सबसे मिड वैल्यू, नीचे से दो ऊपर से दो छोड़ दो, कितना आ रहा है? फोर्टी टू पॉइंट फाइव। तो यहाँ पे आपका ये क्या हो गया? मीन। देखिए मैंने पहले भी निकाल के बताया था और अभी भी, तो हमेशा एक्स वाले मतलब जो मिड पॉइंट रहता है उसमें जो सबसे बीच की वैल्यू रहती है वो आपका क्या रहेगा? एज्यूम मीन, जिसको हम डिनोट कर किससे करेंगे? कैपिटल ए से। क्लियर? आई होप आपको ये समझ में आ गया। Now the next column is x minus a upon में एच। एक्स आपका ये रहा, ए आपने जो सपोज करा है वो, और हमेशा एच से डिवाइड करना है, एच इट मीन्स फोर से डिवाइड करना है, राइट। तो जैसे थर्टी फोर पॉइंट फाइव में माइनस करा फोर्टी टू पॉइंट फाइव का, मैं एक बार लिख के बताती हूँ, thirty four point five x की value minus forty two point five divided by four, right. तो देखिए माइनस में आएगा, ये ज़ीरो में से फाइव में से फाइव गया ज़ीरो, राइट, टू में से फोर गया एट बाय फोर, फोर टू जा एट, का का माइनस का आ रहा है माइनस का टू, तो एज इट इज़ हम क्या करेंगे? माइनस करेंगे, राइट। तो एक्स आपका ये रहेगा अलग अलग, थर्टी एट पॉइंट फाइव में से फोर्टी टू पॉइंट फाइव को माइनस करा, राइट। तो फोर्टी टू में से थर्टी एट गया फोर और divided by four it means minus one. फिर फोर्टी टू पॉइंट फाइव में से फोर्टी टू पॉइंट फाइव को माइनस करा तो ज़ीरो, फोर्टी सिक्स पॉइंट फाइव में से फोर्टी टू पॉइंट फाइव को माइनस करा है तो फोर और डिवाइडेड बाय फोर तो चल ही रहा है, इट मीन्स प्लस का वन और ये एज इट इज़ क्या आ जाएगा? प्लस का टू। क्लियर? आई होप आपको वाई समझ में आ गया। अब हम क्या करेंगे, नेक्स्ट कॉलम बनेगा y square, right. Y square क्या बनाया हमने नेक्स्ट कॉलम, टू का स्क्वायर फोर, वन का स्क्वायर वन, ज़ीरो, वन का स्क्वायर वन, अगेन टू का स्क्वायर फोर, राइट। अब हम क्या करेंगे, एक बार एक्स का मल्टीप्लाई या वाई में करेंगे तो देखिए fifteen into minus two minus thirty, seventeen into minus one minus seventeen, twenty one into zero zero, twenty two into one कितना आया twenty two, twenty five into two fifty. इन सभी को प्लस करेंगे तो कितना आएगा, प्लस का ट्वेंटी फाइव। क्लियर? आप चाहो तो प्लस करके देख लेना कि कितना आ रहा है। माइनस वाले एक साथ प्लस करना तो यहाँ पे कितना आया, माइनस का फोर्टी सेवन, राइट। इसको प्लस करा तो seventy two, right. Seventy two में से ये तो ट्वेल्व सिक्स, तो यहाँ कितना आ जाएगा फाइव फोर टू, मतलब प्लस का ट्वेंटी फाइव। क्लियर, ये हो गया। अभी हमने इसका मल्टीप्लाई इसमें करा वाई में तो मिला एफ वाई। अब एफ का मल्टीप्लाई हम करेंगे वाई स्क्वायर में तो ये हो जाएगा एफ वाई स्क्वायर। चेक कर लेते हैं, fifteen into fifteen into four कितना आया, प्लस का sixty, seventeen into one plus का seventeen, twenty one into zero again zero, twenty two into one twenty two, twenty five into four hundred. मतलब बी केयरफुली, कॉलम को ध्यान से सिलेक्ट करना मल्टीप्लाई करने के लिए। अधिकतर स्टूडेंट्स गलत कॉलम में गलत मल्टीप्लाई कर देते हैं। अब इसको ऐड करेंगे हम, देखिए सेवन प्लस टू नाइन, कितना आया nine, six plus one seven plus two nine और टेन नाइनटीन, तो ये कितना हो गया वन नाइन्टी नाइन, इसका टोटल आ गया। अब हम क्या करेंगे, वैल्यूज़ फाइंड करेंगे। यहाँ हमारी टेबल कंप्लीट। तो सबसे पहले देखिए मीन फाइंड करना है, तो मीन के लिए फॉर्मूला क्या होता है, A plus sigma F Y upon में एन इंटू एच। तो ए कितना है ऑलरेडी आपके पास फोर्टी टू पॉइंट फाइव और एच कितना है फोर ऑलरेडी। तो देखिए ए की प्लेस पे रखा फोर्टी टू पॉइंट फाइव प्लस यहाँ रखा twenty five in divided by hundred into four, right. कैसे देखिए मैं बताती हूँ। ए की प्लेस पे रखा forty two point five plus twenty five upon में हंड्रेड इंटू एच। देखो फोर से कैंसिल करा ट्वेंटी फाइव, ट्वेंटी फाइव ने ट्वेंटी फाइव से कैंसिल करा वन, तो फोर्टी टू पॉइंट फाइव में वन को ऐड करा तो कितना आया फोर्टी थ्री पॉइंट फाइव। ये आपका क्या हो गया मीन। अब आप क्या फाइंड करेंगे, वेरिएंस। वेरिएंस के लिए फॉर्मूला होता है sigma square equals to H square upon में N square, in bracket N sigma F Y square minus sigma F Y का होल स्क्वायर, राइट। वेरिएंस इसलिए निकाल रहे हैं क्योंकि वेरिएंस से बहुत ईजी वे में स्टैंडर्ड डेविएशन आप फाइंड कर सकते हैं। क्लियर। तो देखिए एच स्क्वायर मतलब फोर का square, N square it means hundred का स्क्वायर। क्लियर। इन ब्रैकेट हंड्रेड, ये है वैल्यू वन नाइन्टी नाइन और इसकी है ट्वेंटी फाइव का स्क्वायर, राइट। देखो फोर का स्क्वायर और हंड्रेड तो फोर बाई हंड्रेड होता है वन ट्वेंटी, नहीं ट्वेंटी फाइव, और ट्वेंटी फाइव का स्क्वायर हो जाएगा वन सिक्सटी फाइव। इन दोनों का मल्टीप्लाई करा तो वन डबल नाइन ज़ीरो और ट्वेंटी फाइव का स्क्वायर करा सिक्स टू फाइव, राइट। इसमें से सिक्स टू फाइव को माइनस करा तो आया nineteen two seventy five divided by चल रहा है सिक्स टू फाइव। तो फाइनली आपको और कैलकुलेशन करने के बाद बचा seven seven one divided by twenty five और इसको ट्वेंटी फाइव से डिवाइड करा तो हमारा वेरिएंस मिल गया थर्टी पॉइंट एट फोर। ये क्या मिल गया? वेरिएंस। अब वेरिएंस स्टैंडर्ड डेविएशन क्या होता है? स्टैंडर्ड डेविएशन का फॉर्मूला होता है अंडर रूट में वेरिएंस, अंडर रूट में सिग्मा स्क्वायर बाहर आया तो सिग्मा, मतलब इसको कहीं में लिखना है अंडर रूट में। तो देखो फाइव का स्क्वायर होता है ट्वेंटी फाइव और सिक्स का होता है थर्टी सिक्स। हमारी वैल्यू यहाँ पे कितनी है? थर्टी है, एकदम बीच में, तो डेफिनेटली फाइव पॉइंट फाइव something होगा। हम चाहे तो अप्रोक्सीमेट भी यहाँ लिख सकते हैं, राइट। तो यहाँ पे हमने कितना ले लिया? फाइव पॉइंट फाइव, यहाँ पे फाइव फाइव थ्री तक लिखा है, आप चाहो तो फाइव पॉइंट फाइव लिख के ब्रैकेट में क्या लिख देंगे? अप्रोक्सीमेट। तो इस तरीके से आपने क्या फाइंड कर लिया? स्टैंडर्ड डेविएशन। तो आप देखिए कि आपने क्या क्या निकाला है। मीन मिला है आपको forty three point five, variance मिला है thirty point eight four, standard deviation मिला है फाइव पॉइंट फाइव फाइव। चाहो तो अप्रोक्सीमेट लिख लो। ये तीनों क्या हो गए आपके लिए आंसर्स। Thank you.